नमस्कार, Raaznama Duniyan में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। सनी देओल अपने फिल्मी करियर में चाहे पाकिस्तान विरोधी भूमिकाओं में नजर आते रहे हैं, लेकिन उन्हें लोग आज भी पाकिस्तान में पसंद करते हैं। बीते दिन सनी देओल अटारी बॉर्डर पर रिट्रीट सेरेमनी देखने व अपनी आने वाली फिल्म गदर टू की प्रमोशन के लिए पहुंचे। भारत के साथ साथ पाकिस्तान की तरफ भी फैन उन्हें देखने के लिए पहुंचे थे। सनी देओल के साथ साथ गदर फिल्म की हीरोइन अमीषा पटेल और सिंगर उदित नारायण भी अटारी सीमा पर पहुंचे। सनी देओल गदर फिल्म के तारा सिंह की तरह तैयार थे। वहीं अमीषा पटेल भी पूरी तरह से सकीना के गेटअप में थी। उदित नारायण ने इस दौरान गदर फिल्म का हिट गीत घर आजा परदेसी गाया। वहीं सनी देओल और अमीषा पटेल इस गीत पर झूमे। भारत के साथ साथ पाकिस्तान की तरफ बैठे सनी के फैंस भी इसे देखकर खूब शोर मचा रहे थे। अटारी सीमा पर स्वर्ण द्वार के एक तरफ सनी रिट्रीट के बाद जीरो लाइन भी देखने के लिए गए। इस दौरान सनी पाकिस्तान की तरफ से आए अपने फैंस से भी मिले। जीरो लाइन पर कटीली तारों के पार उनके फैंस की भीड़ उन्हें देखने के लिए पहुंची थी। सनी ने हाथ जोड़ा और हाथ उठाकर सभी का अभिवादन किया। सनी देओल इस समय गदर टू की प्रमोशन पर हैं। वह इस दौरान सरहद पर बीएसएफ के जवानों से भी मिलने जा रहे हैं। अमृतसर में भी बीएसएफ के जवानों के साथ उन्होंने समय बिताया और पूरी टीम के साथ तस्वीरें भी करवाई। वहीं सनी देओल रविवार को लोंगोवाला भी गए और वहां माता तनोट देवी के दर्शन किए। यह वही जगह है जहां भारत पाकिस्तान युद्ध लड़ा गया और इस पर आधारित बॉर्डर फिल्म में सनी देओल मुख्य भूमिका में नजर आए थे। इसी के साथ बने रहिए Raaznama Duniyan के साथ। धन्यवाद।